लेके सब रुपया मेरा एक दिन निकल जाएगी जाके तनहाई में खुशियों से उछल जाएगी खाके केले इधर ना तुम जरा फेको यारो आने वाली है मेरी जान फिसल जाएगी आने वाली है मेरी और इतना बढ़िया से सुल लिया है पल्स पोलियों वालों ने जैसे ही मेरा दर्वाजा खट खट आया मेरा बाप सामने निकल कर आया उन लोगों ने उसी को पिला डाली पल्स पोलियों वालों ने जैसे मेरा दर्वाजा खट खट आया मेरा बाप सामने निकल कलाया उन लोगों ने उसी को पिला डाली मेरे बाप ने सरकार की नस हिला डाली कि मुझको क्यों पिलाया पल्स पोलियो वालों ने फरमाया मेरे बड़े भाया सरकार की तरफ से ये हुक्म है आया कि पांस साल के अंदर में पिला के आना है वो चाहे शुरू के पांस साल हूँ उधर से नहीं इधर से पिया बीडी जलालो जिगर से पिया मेरे पिता जी बहुत अच्छे आदमी है उन्होंने कहा बेटा बिहारी लाल हमको लगता है तो हर साधी न होए बहुत जिन तक हमारी साधी फसी रही भवाई नहीं किया बोले बेटा भी हारी लाल हमको लगता है तुम्हारी साधी नहीं होगी हम कहें पिटा जी आपकी हो गई हमका यही बड़ी खुची है नहीं यहूद इन ने देखेक रहते आपको ऐसे पिटा तुम्हे ओ माता चपिता तुम्हे ओ चपल ममदेव देव ओम जय जगदीस हरे ओम जय जगदीस हरे बढ़िया चपल जूता छाटी के चली दी है अपने घरे ओम जय जगदीस हरे आप सब के नजर है उपर उन के आप हमार है उन के तरे आप ये लो अम्मा ये लो बाबू निउ है तो हरे बरे ओम जय जगदीस हरे ओम जय जगदीस हरे सदिया वाली बत्या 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 ने किया ने किया ने वही पर आ गए पिटा जी ने हमारे कहा बेटा आप साधी करनी है हमने कहाँ साधी कर लेंगे बोले बेटा बिहारी लाल सुल्तानपुर में लड़की मिल गई है साधी करना है देख लो पहुँच गया लड़की देखने लड़की चार लड़कियों के साथ बैठी है मैंने कहा पिटा जी कहा एक भी नसीब में नहीं थी को नहीं पहुचा ए छार बैठाये लोड़की छाहे है फ्रस्केसाथ जजय का लड़की पर मुझे पाता ने कौ लड़की है तुम थोड़ा मेरे बेटे होने के नाते सब्रेटा होने के jeep का परिचे देकर उसे साराथ से पूछो कि कौन लड़की तो मैंने सभ्षता का पर्चे दिया धर्व का धिया पूरा पर्चे दिया हमने कहा बहिंजी क्या हम आपको ही देखने आए है तो लड़की खड़ी हो गई बोली अच्छा भाई चाहँ आपए हो क्या जो हमारे लिए आए हो तो उसकी अम्मा ने कहा हाई राम ये तो रच्छा बंधन का दिन निकल गया हम कहें तो क्या करें हूँ हमारा वाला दिन चला गया क्या हाँ तुम्हारा वाला दिन तुम्हारा बाप ले गया हम कहें अरे बाप पिता जी को कोनम ले गए हम कहें यार पिता भी हो पहना भी नह गए थे तो फिर कैसे आपको पसंद आ गई तो हमार तो कामेद हम खता है अब जैसे एक अम्मा और जैसे दूए अम्मा हम कहें पिता जी हम ऐसी लड़की सदिये नहीं करें जो नब प्वोग पसंद हो बिट अब पसंद हो हुए हम जिनके लिए बरबाद हुँ हमको समझे यूरी आखाद फिर भी हम उनसे फोन पे बतियाए जाएंगे ये जान रहे हैं जबकी हम लतियाए जाएंगे मैंने अपनी साधी अपने दम पर करनी चाहिए अब मैं फैजाबाद में लड़की देखने गया लड़कीन कहा आपकी साधी नहीं हो रही ये रिष्टा आया था हमने कहा तो क्या हुआ कर लो क्या दिकत है बोले तीन लाख दहेजो और फिर हमको सहेजो हम कहें पिजा जी भेजो तीन लाख भेद दिया लड़की बलैक मेल कलने लगी बोला बोली और कुछ चाहिए अब हम गुस्से में आ गए कि हमरे पास कुछ नहीं सब ले लिया तब भी और कुछ आई तो गुस्से में बोले तुम कहो तो फैजाबाद में दूकान दे दूं तुम कहो बनारस सब दे दूं लेकिन मेरी जिन्दगी में एक बार चली आओ एकर बार फिर चाहिए चली आओ कमचकम भरम तो दूर कर दो मेरी शादी क्या है मैं शादी देखने एक जगा और गया लड़की वाला आया मुझे देखने बोला शादी करना है हमने कहा हमारा भी मामला फंसा है जल्दी बताओ कहा करना है बोला तस्वीर लाए हैं तस्वीर फेक दिया पूरी मेज हिल गई मैंने गौर से देखा मुझे बड़ी मोटी मिल गई हमने कहा लगता है आपने लड़की की जगा उसकी अम्मा का फोटो फेक दिया बोले नहीं यह लड़की यह की है अगर उसक आपने पैदा होंगे महले में चारेंगे क्या करेंगे बोले आप इसे करेंगे हमने कहा अगर यही जिद्द है तो मेरी चैशिस को देखते हुए एक बोतल खूण हमारे सरीर में डलवाओ और दो बोतल खूण हमारे पिता जी के सरीर में ट्रांसफर कराओ तब तो दोनों लोग शादी के किरिया करम में भाग दोर के योग होंगे वन्ना यही दोरान कोई गुजर गया तो सदिया कौन करें केहां को हैं कि अपनी सादी के दिन अब नहीं दूर हैं तुम भी अंगूर हो हम भी लंगूर हैं तुम भी भटका करो, हम भी लटका करें, फिर पुलिस वाले पकड़ पकड़ पटका करें और मैं चाहता हूँ कि हाँ हाँ जल्दी जल्दी हो जाएगा क्योंकि ये आपने बड़ा बढ़िया जो है क्योंकि जितना दम होता है प्यार भरी बोली में उतना दम नहीं होता राइफल की गोली में जितना दम होता है प्यार भरी बोली में उतना दम नहीं होता राइफल की गोली में आओ तुमको रंग डालें जिन्दगी के रंगों में क्या पता मिले न मिले आने वाली होली में क्या पता मिले न मिले कभी ऐसे एक गाना आया था ये गाना जरूर बज़ता है ये गाना मुबाइलों में बुद्ध हिन बहिया बैचे हैं बुद्ध हिन तंजान के सुमर्यों पॉण कुमार ये बैचे हैं जो है हाँ ये बैचे हैं जो है संकर सुमन के स्री नंदन जूट भूट का था गडबंधन राम दुगारे तुम रखवारे टेंट में काँप है राम बेचारी सब सुकला है तुम्हारी सर ना हार के रोवें सब क्यो धर ना हाँ और बड़ा बड़ा प्यार से संकर संकर सुमन के स्री नंदन और मैं चार पंक्शियों से आपका और भी मेरा चार पंक्शियों और कहते हुए मैं बिदा लूँगा क्योंकि काफी देर से आप लोग समेलन सुन रहे हैं क्योंकि कविता राजा रानी के सिंहासन का गुरुगान नहीं कविता चंदर बरदाई के पीड़ी का यसगान नहीं कविता नारी के सरीर की सुन दरता का सोध नही कविता केवल कुछ शब्दों की तुकबंदी का बोध नहीं जो वानाथ बच्चों की पीड़ा कह पाए वो कविता है जो अश्कों के संग संग बह जाए वो कविता है जो सुनने पढ़ने वालों को याद रहे वो कविता है जो कभी के मर जाने के भी बाद रहे वो वाँ, क्या बात, बहुत अच्छे तो हाला कि यह मैं उन कभियों के लिए पढ़ा जो मर गए और जो आगे मरने वाले हैं क्योंकि हमारे जैसे लोग कभी मरते नहीं क्योंकि हम लोग कभी ता नहीं लिखते जो कभी ता करेगा वही मरेगा उनको याद करेंगे तुलसी दासने कभी ताएं की तो वेचारे मर गए सूर दासने कभी ताएं की ओ भी मर गए कभीर दासने कभी ताएं की ओ भी मर गए हमारे जैसे लोग कभी नहीं मरते वो लोग इसे घूमते रहते हवाओं में कि जो भी मन से मुझे सुनेगा कलियों सा खिल जाएगा कष्ट मिटेगा जीवन भर का जीवन भर सुप पाएगा जो भी मुझे को नहीं सुनावो आज रात पच्छताएगा चार चुरईले दरसन देंगी अखटिया भूत हिलाएगा आप लोग सुनेंगे डर्क मारे अब आप लोग सुनेंगे क्ोंकि मैंने कहा क्यों एक गाणा जरुर बता है ये दे सबीर जवानु का साधी में ये गाना धूर से जब बतता है पूसले लिए नम्हों ौभाब अच्छा है यह बच्पन में थे यह हमको इनका नाम की गाली बहुत मिलती थी अच्छा हाँ क्या नाम है भगवती जी अच्छा हुआ हमरे यह कातलतों का भगवती उठाए लगा जाए है आज भीखाले आज भीखाले है का अगली बार उठाए है भगवान के समये तो एक अपको पहले भगवान हे उठाए लगी जाए है यह कोई कहने से कहते हैं कि किसी के कहने से उसकी उम्र और बढ़ती है जैसे हमारे पीता जी के सर पर कववा बैठ गया तो यह मतलब नहीं हुआ उसका जो मूल भाव निकलता है सास्त्री में जोतिश में उसका यह होता है इसकी उम्र बढ़ गई तो इसी कोई बात नहीं है क्योंकि कववे धुन बनाते हैं कुट्टे गुन गुनाते हैं गजल जब हम सुनाते हैं गधे सलफास खाते हैं अरी आपे हैं क्या अरी तो बाबु केडी सिंग असमारक हैं पूरा हमारे बीच में भाई चामा पहलवान जी अभी बैठे रहें चले गए मेरे ख्याल चाले गए अब बसंदलाल यादो भी चले गए तो एक जिन तो समय के जाना है भाई अमाल पहिलन चले गए तो कोई ब दूबे जी बैठे हैं जब भी जब जब सूरच दूबे और आपको मनवा उबे तुरंते मिलें हैं केके दूबे केडी दूबे मैं सबका अभारी में बड़ा नमन करता हूं और चार पंक्रियां ये तो खैर ये बैठे हुए हैं जितने बुजुर्ग बैठे हैं गिर गए किसी का नाम हो जाए कोई बद नाम हो जाए कोई है काम या भी पर कोई नाकाम हो जाए सुनो वै लड़कियो तुम दूर रहना इन बुजुर्गों से ना जाने किस घड़ी में कोई आसाराम हो जाए जब कस्मीर से हटी धारा 370 तो आसाराम बापु खुश हो गए कि अब हट जाएगी धारा 370 अगजिट पोल बता रहे हैं कि मोदी जी अमिसाह को लेकर मेरी ही तरफ आ रहे हैं सब वकील फाइल के नीचे हैं सिर्फ छायंके ही तो पीछे हैं ये भी काम हो जाएगा वो भी काम हो जाएगा अब बढ़िया जो है इतना प्यार से सुन लिया है कुछ पंक्तिया तो एक गाना बता था ये दे सबीर ज के अंत में जब जाता था तो ऐसे लगता था गायक रो रहा है दूर से सुनने में उसको मैं सुना रहा हुआ का तीया और में ये ये देशे बा रानों का नेताओं का पर्दान अब उस समय हमारी या कहने लगी बेटा भी हारी लाल सब पर तुमने कविता पढ़ी हमारे उपर नहीं पढ़ी तो क्या मैं जब उपर चली जाओंगी तब पढ़ हो गई अग देखिए कोई बूढ़ा है उसके मुह में दांत नहीं है बूढ़ी है उसके मुह में दांत नहीं है अब वो जब पान खाएगा तो उसका दृष से कैसे होता है कविता में कहीं नहीं जा सकती यह कविता नहीं है यह न किसी पन्ने पर लिखी जा सकती हैं न कोई प्रेस में इसके अच्छर होंगे इसको सुनने वाले हमेशा निरच्छर होंगे मतलब पढ़ा लिखा आज बनके इसको सुना नहीं जा सकता इसको बिल्कुल डूब करके बिरकुल बिना बाधा की सुना जा सकता है अगर देखिए कोई पान खाई है बूरी आया है पान खाई है उसका मैं दृष से पैदा कर रहा हूँ पान खाएं आया हमार पान खाएं आया हमार ऐसे मुह चलावे जैसे गया हमार पान खाएं आया हमार उन्होंने मगाई सुरी तिस पाड़ी में ले आया जाकर बना रस का जर्दा इतनी उमर में लाजियस लागे कि मुह आपे डालें गुगुटवा के परदा तक आके नीचे चुराई के रखें कुल रुपईया हमार पान खाएं आया हमार आप इतना प्यार से सुल लिया इतने साण हो गए कि अख्लेस यादो जी पूर्व सीयम ने कहा ये जो चौराहे चौराहे सौ नंबर खड़ी है ये हमारी देन है तब तक बाबा योगी भी जो उसमें आ गए बोले जो चौराहे चौराहे और खेत खेत साण खड़े हैं चब हमारी देन है अब बड़ी परिशानी इतने साण हो गए कि ली लगाए कि बच्चे पूछते हैं अम्मा ये सब के हैं पहले तो ना ही रहे बोले अरे बेटा धीरे से बोलो इसे बाबा के आदमी आज है कल चले जाएंगे इनके लिए बाड़ा बन रहा है इनके लिए फार्म निकल रहा है साण बटालियन बनेगा चाइना और पाक साफ करेंगे अपनी सींहों से और ये एक भी साण बेरोजगार नहीं रहेगा बा बाबा ने कहा क्या इमांड है बोले खुला छोड़ दीए कोनों कमांड है और है बोले क्या आइए मेंगे अगर आधा माता हमका पिटा कहते हैं तो क्या सरकार चला जाता अवा को तो कर ये जो है इस तरह से हो गया अब बाड़ा बीसे निकल लूँगा बड़ा प्यार से सुन लिया है कि चार पंक्तियां कि हम जिन्दिगी के हाथों में से यूज हो गए पहले बने हम सुर्खियां फिर न्यूज हो गए मुझे को खुदाने से तराशा है दोस्तों सब देखने वाले मुझे कन फिम्ट हो गई और दमदार बनारसी जी फेस्बुक चला रहे थे इन से किसी लड़की ने कुछ मागा मगर गलती से और कुछ भेद दिये अब उस पर सुनिए फाल्ट पर कि मीटिंग जो तैं हुई थी वो अटेंड हो गई जो चाहती थी इनको अन फेरेंड हो गई उस ने कहा था आप अपनी फोटो भेजिये गलती से पिता वाली इनसे सैंड हो गई और मुझे आपका बड़ा प्यार बड़ा धुलार मिला दिलों को जोड़ने वाली कोई लेई नहीं होती ये रामर्य उध्ध ना करता जो बैदे ही नहीं होती दिलों को जोडने वाली कोई ले ही नहीं होती ये रामन युद्धना करता जो बैदे ही नहीं होती भटकते ही वो रहते जंगलों में राद दिन यारों तो फिर ये रामना होते जो कैकेही नहीं होती तो फिर ये राम ना होते जो कैके ही नहीं होती अब पानी के बिन पानी के काई मिलना कितना मुश्किल है बिन पानी के काई मिलना कितना मुश्किल है परबत के समराई मिलना कितना मुश्किल है राम तुम्हारे जैसा कोई हर युगमे मिल सकता है पर भरत के जैसा भाई मिलना कितना मुश्किए राम तुम अरे जैसा हरी उग में रुख सकता है पर भरत के जैसा भाई बस चार पंक्तियों से अपनी बात को कहेंगे जो है कि किस से लेला मजनू के अब तो पुराने हो गए चाओ धिरी सपना के सब लौडे दिवाने हो गए हाथों में चपल उठा कर बीबी ने मुझे से कहा आपको पीटे हुए कितने जाने हो गए तो बीबी ने कहा रोटियां हम सेंक रहे हैं सब लोग लेके ठाली मुझे छेंक रहे हैं हमने कहा तुम भाग के आओ टीबी के पास वो देखो मोधी लंबा लंबा फेड़े हैं